स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube चैनल Nivesh Tips में। दोस्तों आज हम एक बेहतरीन SIP स्कीम के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे। जिस फंड के बारे में दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं ये है Nippon India small cap fund. Small cap fund mutual fund की वो कैटेगरी होती है जिसके अंदर जितना भी पैसा उस Mutual Fund के अंदर जमा होता है उस पैसे को जो उस फंड के फंड मैनेजर्स होते हैं वो स्मॉल कैप कंपनीज़ के अंदर डाइवर्सिफाई करते हैं। स्मॉल कैप कंपनीज़ के अंदर दोस्तों ब्लू चिप कंपनी से या मिड कैप कंपनी से ज़्यादा पोटेंशियल होता है ग्रोथ होने का, तो इसलिए यहाँ पर रिस्क और रिटर्न दोनों ही हाई होते हैं। लेकिन अगर हम इस फंड के ओवरऑल रिटर्न की बात करें तो जब से ये फंड शुरू हुआ है तब से लेकर आज तक इसने 26.80% के रिटर्न्स दिए हैं और पिछले पाँच साल में भी इस फंड ने 23.34% के रिटर्न्स दिए हैं। पिछले तीन साल में भी इस फंड ने 33.77% के रिटर्न्स दिए हैं। पिछले एक साल में भी इस फंड ने दोस्तों 65.71% के रिटर्न्स दिए हैं। तो ये Nippon India small cap fund एक डायरेक्ट ग्रोथ प्लान है जिसके अंदर अगर आप खुद से निवेश करते हैं तो इस फंड की जितनी भी ग्रोथ होगी उसका लाभ सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा। नॉर्मली Mutual Fund के अंदर दो तरह से इन्वेस्टमेंट होता है, या तो रेगुलर या फिर डायरेक्ट। अगर डायरेक्ट आप Mutual Fund के अंदर निवेश करते हैं तो उसमें एक्सपेंस रेशो काफ़ी कम हो जाता है क्योंकि एजेंट कमीशन उसमें कम हो जाता है। तो डायरेक्ट के अंदर जितना भी फंड आपका ग्रोथ करेगा और आपने डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किया है तो फिर उसका लाभ पूरा पूरा आपको मिलेगा। और अगर आपने किसी एजेंट के थ्रू इन्वेस्टमेंट कराया है तो फिर आपको दोस्तों रेगुलर आपका इन्वेस्टमेंट होगा और एक से डेढ़ परसेंट का जो फंड की ग्रोथ का हिस्सा है वो उस एजेंट को चला जाता है कमीशन के रूप में। अब आप खुद से कैसे निवेश कर सकते हैं? खुद से आपके पास में होना चाहिए एक दोस्तों डीमैट अकाउंट। अगर डीमैट अकाउंट नहीं है तो ऑनलाइन आप सिर्फ पाँच से दस मिनट के अंदर अपना ONLINE Account ओपन कर सकते हैं ग्रो या ZERODHA के अंदर। दोनों ही दोस्तों इंडिया के नंबर वन डिस्काउंट ब्रोकर्स में से एक हैं। ग्रो के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट में आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ZERODHA के अंदर आपको two fifty rupees plus GST लगता है। और इन दोनों के अंदर ही आप किसी भी Mutual Fund के अंदर एक बार डीमैट अकाउंट ओपन जब आपका हो जाएगा तो आप किसी भी Mutual Fund के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, चाहे वो Nippon India small cap fund हो या कोई दूसरा Mutual Fund स्कीम हो। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आप ऑनलाइन केवाईसी डन करके आपके पास में PAN card, Aadhaar card, net banking और आपके मोबाइल से सारी चीज़ें लिंक्ड होनी चाहिए। अब दोस्तों हम चलते हैं कैलकुलेटर के ऊपर, जहां हम देखेंगे कि अगर मान लीजिए आप इस फंड के अंदर दो हज़ार रुपये हर महीने का निवेश करते हैं और ये फंड हमें आगे आने वाले टाइम में बीस परसेंट का रिटर्न भी लगभग प्रोवाइड करा देता है, तो दस साल के टाइम पीरियड में हमारा टोटल जो इन्वेस्टमेंट होगा वो दो लाख चालीस हज़ार रुपये का होगा और एस्टिमेटेड रिटर्न्स जो हमें मिलेंगे वो पाँच लाख चौबीस हज़ार रुपये के मिलेंगे और फाइनल वैल्यू जो हमारी हो जाएगी वो सात लाख चौंसठ हज़ार रुपये की हो जाएगी। अब दोस्तों आप किसी भी Mutual Fund के अंदर एक साल के लिए, दो साल के लिए, पाँच साल के लिए, दस साल के लिए या पंद्रह साल के लिए या उससे ज़्यादा समय के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मान लीजिए आप इस फंड के अंदर 15 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो टोटल जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा वो तीन लाख साठ हज़ार रुपये का होगा और एस्टिमेटेड रिटर्न्स जो आपको मिलेंगे वो उन्नीस लाख रुपए के आसपास होंगे। और फाइनल वैल्यू जो आपको मिलेगी, जो आपने इन्वेस्ट किया तीन लाख साठ हज़ार और जो एस्टिमेटेड रिटर्न्स आपको मिले उन्नीस लाख आठ हज़ार, इन दोनों को मिलाकर फाइनल जो आपकी वैल्यू हो जाएगी वो बाईस लाख अड़सठ हज़ार रुपये के आसपास हो जाएगी। अब इस बाईस लाख अड़सठ हज़ार रुपये के अमाउंट में से सिर्फ और सिर्फ टैक्स का डिडक्शन होगा, बाकी फाइनल अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। अगर हम बात करें दोस्तों 22 साल के टाइम पीरियड की, अगर आप 22 साल तक 2000 रुपये प्रति महीने इस फंड के अंदर निवेश करते रहते हैं तो टोटल जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा 2000 रुपये प्रति मंथ से वो पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये होगा। लेकिन 20% जो हम एक्सपेक्टेड रिटर्न मानकर चल रहे हैं, इसके हिसाब से इस पर जो आपको रिटर्न्स मिलेंगे वो 89 लाख रुपीस के होंगे और फाइनल जो आपकी वैल्यू हो जाएगी वो चौरानवे लाख इकसठ हज़ार रुपये हो जाएगी, यानी लगभग 2000 रुपये का कंसिस्टेंट इन्वेस्टमेंट आपको करोड़पति तक बना सकता है। सो गाइस, अगर आप जितने ज़्यादा समय के लिए इन्वेस्टेड रहेंगे उतना ही ज़्यादा आपको दोस्तों Mutual Fund के अंदर कंपाउंड इफेक्ट देखने को मिलता है। वैसे आप किसी भी Mutual Fund के अंदर एक साल के लिए, दो साल के लिए, पाँच साल के लिए भी निवेश कर सकते हैं, लेकिन जितने ज़्यादा समय के लिए आप निवेशित रहेंगे तो उतना ही ज़्यादा आपको दोस्तों फ़ायदा होने वाला है। I hope दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर इससे संबंधित आपका कोई क्वेश्चन है या क्वेरी है तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब आपको ज़रूर दूंगा। और अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिर आप ग्रो या ZERODHA के अंदर अपना अकाउंट ओपन करें और उसके बाद में दोस्तों आप इस फंड के अंदर जिसका नाम है Nippon India small cap fund direct growth, ये एक प्लान है, इसके अंदर निवेश कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो किसी दूसरे फंड के अंदर भी निवेश कर सकते हैं। धन्यवाद।